hello friends, नमस्कार। Financial With Gopi Krishna में आपका स्वागत है, जिसमें होती है म्यूचुअल फंड की बात आपके साथ हिंदी में। आज हम बात करेंगे कि एसआईपी बंद कर दूं, जब Market नीचे आएगी तब हम फिर से बात करेंगे। ज़्यादातर लोगों के दिमाग में ये बात आती है कि इस समय मार्केट बहुत हाई हो चुकी है, हम अपनी एसआईपी बंद कर दें और जब Market नीचे आएगी तब हम अपनी एसआईपी फिर शुरू कर देंगे। आपको भी शायद बहुत से लोग ऐसे एडवाइस करने वाले मिल जाएंगे या जो है सोचते होंगे। देखिए, पहली चीज़ एसआईपी जो है एक दो महीने के लिए नहीं की जाती है। एसआईपी हमेशा जो है गोल बेस्ड, लक्ष्य निर्धारित होती है। जब भी आप अपनी एसआईपी करें या फाइनेंशियल प्लानिंग के लिए करें तो आप लक्ष्य आधारित यानी गोल बेस्ड करें, लक्ष्य के साथ करें, तभी आपको इसमें रिटर्न मिलेंगे। और लक्ष्य आपके गोल कम से कम पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल इस तरह के होंगे। हाँ, वो अलग की बात है, कोई रिटायर हो चुका है, वो प्लान कर रहा है कि हम एसआईपी करें। देखिए, पहली चीज़ तो फाइनेंशियल प्लानिंग कहती है कि आप जो है जब तक काम कर रहे हैं तब तक आपकी जेब से पैसा बाहर जाए, निवेश हो, इन्वेस्टमेंट हो या बैंक में जमा हो। लेकिन जब आपके पास रिटायर हो जाएं, आप सेवानिवृत्त हो जाएं, तो आपके पास पैसा दूसरी जगह से आवे। जहां जहां आपने पैसा लगा रखा है, निवेश कर रखा है, वहां से आपके पास पैसा आवे, तब आपका पैसा आपके पैस कमाने के लिए काम करना शुरू कर दे। क्योंकि जब तक आप सर्विस में हैं या सेवारत हैं तो आप कमा रहे हैं, आपके पास इनकम आ रही है, चाहे सैलरी से आ रही हो, चाहे जो है बिजनेस से आ रही हो। लेकिन जब आप काम करना बंद कर देते हैं, पैसा कमाना बंद कर देते हैं, तो आपके पास पैसा बाहर से आवे। ये नहीं कि सत्तर साल की उम्र हो गई, पचहत्तर साल की उम्र हो गई, आपने ये प्लान किया कि आप अपने एंजॉयमेंट के लिए तो एसआईपी कर सकते हैं, लेकिन ये आप लक्ष्य निर्धारित कर लें कि नहीं, हम अपने बेटे के लिए जो है कर रहे हैं, उसके खर्चे चलें, तो ऐसा नहीं करना है। हाँ, आप चैरिटी में कर रहे हैं, करते रहें, कोई दिक्कत नहीं। आपके पास क्षमता है, आपकी इनकम इतनी है तो आप करते रहें उसके लिए। लेकिन अगर किसी की उम्र आज के समय में पच्चीस साल है, तीस साल है और वो एसआईपी कर रहे हैं, तो उनकी एसआईपी कम से कम पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल के लिए होगी। अब कई लोग सोचेंगे कि इस समय मार्केट जो है सेंसेक्स अपना sixty seven, नियर अबाउट sixty seven thousand है, बहुत हाई हो चुका है, हम अपनी एसआईपी बंद कर देते हैं। मेरी दस साल पुरानी एसआईपी है, उसका रिटर्न इतना है, इस समय मार्केट बहुत हाई है, हम अपनी एसआईपी बंद कर देते हैं और सारा का सारा पैसा निकाल लेंगे। जब Market नीचे आएगी तब फिर से अपना निवेश कर देंगे। ऐसा आप मत करिए। अगर आप ऐसा करेंगे तो हमेशा ऐसा ही करते रहेंगे, आपके पास वेल्थ क्रिएट होने वाली नहीं है।
क्योंकि जब Market नीचे आएगी तब तक आपके पास पैसा खर्च हो चुका होगा। एसआईपी में एक कॉन्सेप्ट और काम करता है, रुपी कास्ट एवरेजिंग और कंपाउंडिंग। कंपाउंडिंग जो है गजब की होती है, उसके बेनिफिट्स आप अगर देखेंगे कैलकुलेशन के साथ तो समझ में आएगा। आप मान लीजिए पाँच हज़ार रुपये की एसआईपी कर रहे हैं, पाँच हज़ार रुपये की एक एसआईपी शुरू करिएगा और तीन साल चलाइएगा तो एक लाख अस्सी हज़ार रुपये आपका जमा होगा। और इसमें पंद्रह परसेंट के हिसाब से अगर देखेंगे तो आपके पास जो है रिटर्न आएगा, हो सकता है कि वो सवा दो लाख रुपए हो या दो लाख बीस हज़ार। लेकिन जब इसी को आगे कंटिन्यू करेंगे, आप पच्चीस साल चलाएंगे, तो यहाँ जो आपका रिटर्न जो है चालीस हज़ार आ रहा था, पैंतालीस हज़ार रुपये, वो वहाँ पर आपको जो है बहुत गुना, करीब छः गुने का अंतर पड़ेगा, सिक्स टाइम का फर्क पड़ेगा। तो इसलिए जो है कंपाउंडिंग भी जो है अपना एक विशेष महत्व रखती है। जब हम लंबे समय के लिए निवेश करते हैं तो उसमें कंपाउंडिंग भी जो है काम करती। आप इसको साधारण भाषा में ये समझ लीजिए कि आप चाहे जितने भी बड़े धनाढ्य व्यक्ति को जो है पैसा दीजिए उधार, चाहे जितनी इनकम हो, उसको आप एक हज़ार रुपये दे दीजिएगा, उसको एक हज़ार रुपये दे दीजिए और उससे आप ये कहिएगा, या एक लाख रुपए दे दीजिए, उससे आप ये कहिए कि मैं आपको अगले चालीस साल के लिए एक लाख रुपए दे रहा हूँ। आपको करना कुछ नहीं है। आप ऐसा करिए कि एक हज़ार रुपये, एक लाख का एक परसेंट एक रुपये हुआ, एक हज़ार, एक हज़ार रुपये ब्याज हुआ। हर साल आप मुझे एक परसेंट के हिसाब ब्याज दीजिए, एक परसेंट हमने डिसाइड किया, इस साल जितना ब्याज आ रहा अगले साल उसका दोगुना कर दीजिए, फिर अगले साल जो है उसका दोगुना ब्याज दीजिए। इस एग्रीमेंट के साथ उसको आप पैसा दे दीजिए, तो हंड्रेड परसेंट गारंटी है अगला आदमी आपका पैसा नहीं वापस कर पाएगा। वो आपके ब्याज देने में ही व्यस्त रहेगा, प्रिंसिपल कभी नहीं अदा कर पाएगा। आठ दस साल तो वो कर लेगा, उसके बाद आपका इंटरेस्ट इतना ज़्यादा हो जाएगा जो प्रिंसिपल है उससे कई गुना हो जाएगा। इसको इस तरह से देखिए, जैसे पहले साल उसने आपको एक हज़ार रुपये दिया, एक लाख का एक परसेंट एक हज़ार हुआ। जब दूसरे साल वो देगा आपको तो पहले साल एक हज़ार दिया था, दूसरे साल कितना देगा, एक हज़ार का दो गुना दो हज़ार रुपये देगा। फिर तीसरे साल वो कितना देगा, दो हज़ार का दो गुना करिएगा चार हज़ार हो गया। चौथे साल कितना देगा, चार हज़ार का दो गुना आठ हज़ार।
फिर अगले साल आठ हज़ार का दो गुना सोलह हज़ार। तो इस तरह से देखिए कितनी आपकी जो है बढ़ जाएगी। कंपाउंडिंग भी इसी तरह से काम करती है। इसलिए आप अपने दिमाग में कभी भी ये बात ना लाएं कि अभी मार्केट नीचे है, हम अपना निवेश एसआईपी बंद कर दें और जब मार्केट नीचे आएगी तब हम अपना इन्वेस्टमेंट निवेश फिर से शुरू करेंगे। ये नुकसान का सौदा है, फ़ायदा तो नहीं लगे, देखने में लगेगा, लेकिन जो है नुकसान है इसमें। हाँ, वो अलग की बात है कि आपने अपना लक्ष्य निर्धारित किया था कि मान लीजिए आज से 20 साल पहले कि हमको 20 साल तक के लिए करना है। 2005 में मान लीजिए आपने 20 साल के लिए अपना लक्ष्य कोई निर्धारित किया था कि हमको 20 साल के लिए अपना निवेश करना है, और जो गोल था आपका कि दो चीज़ें निर्धारित की जाती, या तो टाइम पीरियड या कितना अमाउंट चाहिए, और आपका अमाउंट पूरा हो चुका। आपने मान लीजिए ये सोचा था कि हमको जो है 20 साल बाद जो है दो हज़ार पंद्रह पाँच में अपनी एक एसआईपी शुरू की थी दस हज़ार रुपये की, और सोचे थे कि मुझे जो है 2 करोड़ रुपए चाहिए, 2025 में मेरे पास 2 करोड़ रुपए हो जाएंगे, उसके हिसाब से प्लानिंग की थी और 2 करोड़ रुपए आपके पास हो चुके हैं। तो आप एसआईपी अपनी ना कंटिन्यू डिसकंटिन्यू करें, इस पैसे को किसी सेफ मोड में कर लें, जैसे ओवर लिक्विड फंड हो गए या जो है क्या कहते हैं लो ड्यूरेशन फंड हो गए, इस तरह में पैसा रख लीजिए। पहली चीज़ तो ये पैसा आपका सुरक्षित रहेगा, जब मार्केट नीचे आएगी तो इस पर बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला, और जो आपकी एसआईपी कंटिन्यू चलती रहेगी अगले 2 साल, मार्केट अगर और ऊपर चला गया तो वो आपको रिटर्न देती हुई चली जाएगी, या मान लीजिए मार्केट नीचे चली आएगी तब भी जो आपकी एसआईपी से पैसा जा रहा वो आपके लिए बोनस होगा। तो आज हमने ये चर्चा किया है कि मार्केट ऊपर है और हम एसआईपी कर रहे हैं, हमारी एसआईपी चल रही है, तो उसको बंद नहीं करना है। हाँ, आपके पास अगर कभी भी इनकम आ जाती तो एडिशनल इनकम परचेज कर लें। आज हमने चर्चा की कि जब मार्केट ऊपर है तो क्या मुझे अपनी एसआईपी बंद कर देनी चाहिए। आगे आने वाले समय पे भी इसी तरह के और वीडियोस बनते रहेंगे। जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel Financial with Gopi Krishna को सब्सक्राइब नहीं किया है, अवश्य सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचता रहे। लेकिन बेल आइकॉन को जब प्रेस करेंगे तभी नोटिफिकेशन आपके पास आएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।